किसी ने सिग्रेट दी तो किसी ने गर्द, किसी ने चरस, आफू तो किसी ने शराब दी इस खुशाल जिन्दगी के सफर की सारी आदते खराप करते लोग अक्सर बहारी चुनोतियों से तो लड़ लेते हैं लेकिन उनके अंदर की चुनोतियों उन्हें खोपला करते हैं नशा एक ऐसी चीज है जिसका अंतसरिफ विनाश और विनाश ही करता है कभी खुशिया गम के बहाने तो कभी शान और शौकत के लिए किये जाने वाला नशा कभलत बन जाता है इसका पता भी नहीं चलता कुछ पल भर की मज़ा जिन्दगी भर की सजा कभ बन जाती है इसका अंदाजा भी नहीं लगाया जा सकता नशे के कारण कई जिन्दगिया बरबाद हुई है और सई समय पर इसका इलाज ना किया जाए तो और कई जिन्दगिया बरबाद हो सकती है पर क्या इसका इलास फंबव है? हमारी टीम ने इस पर रिसर्च किया है और पाया है कि नशा एक बिमारी है और इसका इलास संबव है पिछले कुछ सालों में भारत के साथ-साथ पूरे विश्व भर में नशा खोर, नशा पीडितों की संक्या में इज़ापा हुआ है इसी नशे के कारण किसी ने हत्या तो किसी ने आत्म हत्या करने के मामले भी सामने आये हुए है इसी गंबीर परिणाम को देखते हुए नशी के नुकसान के प्रती जागरुकता लाने के लिए और साथ ही साथ नशा मुक्ती के लिए कुछ संस्ताय भी आगे आई है और उन संस्ताओं में से एक है भंडारा विसन मुक्ती एवं पुनर्वसन के अंदर यहां के मेंगेट से प्रवेश करते ही रास्ते के दोनों तरब की हरे भरे बहुत है आपका स्वागत करते है इंट्रोडक्शन रूम में पेशन्स की कॉंसिलिंग करने के बाद लोहे की दर्वाजे से अंदर आने पर सबसे पहले उन्हें डिटॉक्स रूम में रखा जाता है साथ-8 दिन यहां कुछ सेशन करने के बाद रूग्णों का मांसिक तनाव दूर करने के लिए यहां पर ट्रीटमेंट किया जाता है यहां पर जनरल वाल्ड है और डिलक्स रूम भी यहां पर एसी रूम भी है और सुपर डिलक्स रूम भी यहाँ पर अपने हिसाब से रुग्णों को सेवाई दी जाती है और अगर आपको प्राईविसी चाहिए तो यहाँ पर प्राईवेड AC डिलक्स रूम भी अविलेबल है जहाँ पर VIP ट्रीट्मेंट दी जाती है साथ में AC वार्ड भी अविलेबल है एक अनुशासन के चलते यहाँ पर पेशंस और केरेटेकर दोनों के लिए ट्रेसकोड है। रोज की एक दिनचरिया है। बड़े से हॉल में सब मन शानती के लिए और सामुहिक प्रार्थना एउन योगा के लिए इखटा होते हैं। यहाँ पर माइन को डायवर्ड करने के लिए जगा जगा पर नशामुक्ति के स्लोगांस एवन पोस्टर लगया है। जो नशे से दूर जाने की मानसिक्ता सब के मन में निर्मान करते हैं। रिलाक्स टाइम में पेशन्स न्यूस पेपर पड़ते हैं या मनोरंजन के लिए टीवी पर प्रोग्राम्स देखते हैं। यहाँ पर मेडिकल ट्रीटमेंट के साथ साथ मेडिटेशन भी किया जाता है। चेस, कैरम, इन खेलों के साथ साथ कुछ मेडानी खेल भी यहाँ पर खेले जाता है। जो स्वाधिश्ट भोज बनाता है। यहाँ पर स्वच्चदा के साथ साथ कॉलिटी का भी पूरा खयाल रखा जाता है। इसलिए यहाँ पर आई लोगों को घर जैसा माहोल यहाँ पर लगता है। यहाँ पर डेवी विजिट देने के लिए डॉक्टर अश्विन हटवाल आते हैं और सब की सेहत का खयाल रखते है। तो वही फरक होता है घर पर टीटमेंट करना और यहाँ वेशन मुप्ते में टीटमेंट करना एक बहुत बड़ा अंतर है। वह अंतर यह है कि डिसिप्लिन जो हम पेशन्ट यहाँ पर हम लाते हैं यहाँ पर प्रॉपरली मेडिकेशन्स पूरा बीडी डोस् दो टाइम चैना में मेडिस्ट गलाकर बलते हैं करता है। सब भुला कर यहां सब एक हो जाते हैं भजन संद्या के साथ साथ यहाँ पर अपने मजहब के हिसाब से इबादत करने का पूरा फ्रीडम है यहां पर की जाने वाले आयरुवेदिक ट्रीटमेंट यहां के इलाज का एक एहम हिस्सा है सुभ़ से लेकर रात तक हर पेशन का शेडुलिंग बना हुआ होता है बिहेवेयर, कॉंसिलिंग, सिबीटी थेरपी, ग्रूप डिसकर्शन और शेरिंग क्लास के साथ साथ किये जाने वाले अन्य शेशन से पेशन को खोई हुई पॉजिटिव एनरजी मिलती है और नकारात्मत्ता दूर होती है योगा मेडिटीशन के लिए योगतग्य, सिहत का खयाल रखने के लिए प्रशिक्षी डॉक्टर्स, नर्शिंग स्टाफ, पढ़ने के लिए बूक्स, न्यूस पेपर, मनोरंजन के लिए टेलिविजन, खेल खेलने के लिए प्रोच सहन, तनाव दूर करने के लिए मूटि जाते वक्त इस वैसन मुक्ति केंद्र की प्रति वहां गोदधनाता प्रत करते हैं। अब अपना पन लग रहा है यहां इतने लोग हैं कि सब हम मिल जुल के चलते हैं। बहार की जिंदगी की कुछ यादी नहीं आती है। बहुत बढ़िया लगता है यहां। नकारात्मक ताको दूर कर, सकारात्मक शक्ति का और नई उर्जा का संचार कर नशाखोरी का इलाद संभव है। यह भंडारा व्यसन मुक्ति केंद्र ने सिद्ध किया है। मन में दुनिया जीतने का एहसास लाना है। बढ़ती नशाकोरी से अगर चुटकारा पाना है तो आज ही संपर्क करे। भंडारा व्यसन मुक्ति केंद्र एवं रिहाबिलिटेशन सेंटर।